आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। सुबह मेरा वीडियो देख ही लिया होगा। कल हम और रवि, मैं और रवि दोनों ही पागल हो गए और कल बस साढ़े आठ बजे जैसे ही बज गए, साढ़े आठ जैसे ही बजे तुरंत मैंने मैच ऑन किया। मैंने कहा भाड़ में जाए सब, मुझे बहुत ज़रूरी काम आ गया था तो मुझे कहीं जाना पड़ा, बट वहाँ पे मैंने कहा कि सब के सब चुप हो जाओ बस दो तीन घंटे के लिए, मैं देखने वाला हूँ मैच। मुझे बहुत डर था कि Argentina हार जाएगी। लियोनेल मेसी जो है वो मेरे फेवरेट प्लेयर रहे हैं। मैं बहुत सारी चीज़ों की बात करूंगा, Argentina कैसे ये वर्ल्ड कप जीती है। एक चीज़ बहुत ज़्यादा इस पर बात भी हो रही है, और जो लोग क्रिस्टियानो रोनाल्डो, देखिए दोनों ही ग्रेट हैं, मुझे मेरे तो दोनों ही फेवरेट हैं। जब पुर्तगाल बाहर हुई कि मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ था, दोनों ही फेवरेट हैं। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ज़बरदस्त, लियोनेल मेसी ज़बरदस्त। लेकिन बहुत लोग ये बोल रहे हैं कि शायद क्रोएशिया में जैसे हुआ कि मेसी को आ, मतलब उसके पिछले मैच में रेड कार्ड नहीं दिखाया गया मेसी को, फिर ये था कि जो पेनाल्टीज किक दी गई है मेसी को वो आ, मतलब वो पेनाल्टी एक्चुअली थी नहीं, ठीक है, जो पेनाल्टी दिया है। तो ये दो तीन चीजें हैं। और उसके बाद जिस तरीके से Argentina को पहुंचाया जा रहा है, शायद फेवरिज्म हो रहा है, यहाँ पे पार्शियलिटी हो रही है और Argentina को जानबूझ के पहुंचाया जा रहा है। अब ऐसा भी बोला जा रहा है कि भाई कतर ने जबरदस्त रिश्वत दी है फीफा को, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। मैं आपको ये क्लियर करना चाहता हूं, आप साफ साफ देख लीजिए, रेफरीज भाई उन्होंने तो कमाल का काम किया है, ठीक है। और देख लीजिए वो साफ साफ है कि पेनाल्टी जो दी गई है वो क्यों दी गई है, पेनाल्टी एकदम बनती थी, तो कोई फेवरिज्म नहीं है। Argentina को भैया जानबूझ के नहीं पहुंचाया गया है। Argentina ने कमाल का खेल खेला, पहला मैच हार गई थी Argentina, समझ रहे हो, ठीक है। और ऐसी ना छोटी छोटी गलतियां हर किसी से, कभी कभी रेफरी से भी हो जाती है, और ये सबके साथ हुई है, ठीक है, ऐसा नहीं है सारी टीमों के साथ हुआ है। कल भी मुझे लगा कि कुछ चीजें ऐसी थी फ्रांस के पक्ष में गई। हम बात करेंगे दोस्तों, भाई एम्बापे जबरदस्त, वो फुटबॉल के विराट कोहली हैं, उनकी हम क्या ही बात करें। किलियन एम्बापे, उनकी स्टोरी बहुत ही ज्यादा इंस्पायरिंग है, अगर आप चाहेंगे मैं उनकी बायोग्राफी लेके आऊंगा। लेकिन one man army, one man army है वो। समझिए कि एक तरफ पूरी Argentina और एक तरफ अकेले किलियन एम्बापे, तीनों गोल उन्होंने दागे। और जो भाई उन्होंने स्पेशली जो उन्होंने जब वो सेकंड गोल मारा था, बाकी तो पेनाल्टी था, सेकंड गोल जो मारा था ना सटाक से गया, मैंने कहा ये क्या होगा, सबके दिल टूट गए, क्योंकि कहीं ना कहीं तो हम चाहते थे कि मेसी Argentina जीते। यार मेसी कैप्टन है। 2015 में जब मेसी ने अनाउंस किया था, क्योंकि 2014 में Argentina हार गई थी और वो दिल जो टूटा था ना, हम सबको पता है कितना ज्यादा टूटा था दिल। और Argentina हारी थी 2014 में, और मेसी ने उस समय बोला था मैं रिटायरमेंट ले रहा हूं, लोग सड़क पे आ गए थे। Argentina में फुटबॉल इतना फेमस क्यों, मैं सब एक एक चीज आपको बताऊंगा, बट बात करेंगे। पहली मैंने क्लियर कर दी कि भाई देखो कोई भी फेवरिज्म नहीं है, कोई भी पार्शियलिटी नहीं है, आप रूल्स चेक कर सकते हैं बकायदा, और इसमें एक्सप्लेनेशंस भी आए हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि Argentina को जबरदस्ती पहुंचाया गया है, कुछ है, बिल्कुल भी नहीं है। तो फिलहाल Argentina का ये हिसाब किताब कल था। पेनाल्टी में गया, मुझे ऐसा लगता है फ्रांस ने ना, जैसे मोरक्को एक बहुत जबरदस्त टीम थी, सेमीफाइनल में मोरक्को को जीतना था बट फ्रांस जीती। मोरक्को और Argentina को तो मजा आ जाती, Argentina की पसीने छूट जाते, लेकिन वही है कि फ्रांस वही एक गोल उन्होंने किया, उनको मौका मिल गया बस। फ्रांस की बड़ी बात यह है कि एम्बापे मौका छोड़ते ही नहीं, उनको मौका मिला गोल। जैसे होता नहीं है कि क्रिकेट में भी होता है कि मौका नहीं छोड़ रहे हैं, यहाँ पे एक भी गलती नहीं कर रहे। जैसे अगर उनको मौका मिला, Argentina को कल कितने मौके मिले लेकिन वो सही नहीं, कितनी बार उन्होंने क्लोज काउंटर किए, वो बॉक्स के अंदर गए, गोल नहीं हो पाए। अर्जे-, फ्रांस के साथ ऐसा नहीं था, उनको जब जब मौके मिले उन्होंने उसको भुनाया, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो सेम चीज मोरक्को के साथ हुई। मोरक्को को हरा के France was not the favourite, although 2018 में फ्रांस वर्ल्ड कप जीता, डिफेंडिंग चैंपियंस थे। आपको बता दूं कि आपको पता है ना कि 1930 से वर्ल्ड कप खेला जा रहा है, फीफा वर्ल्ड कप सबसे पुराना है फीफा फुटबॉल, और सबसे ज्यादा ज्यादा जो देश जीता है वो है ब्राजील 5 बार, यूरुग्वे 2 बार, इटली 4 बार, जर्मनी 4 बार, फ्रांस 2 बार जीता, Argentina 3 बार हो गई है, बाकी इंग्लैंड स्पेन एक एक बार हो गई है, और शायद कुछ एक आध छूट गए हो तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहला जो 1930 में, आपको बता दूं कि Argentina ने सबसे ज्यादा बार फाइनल खेला है, 3 बार ये रनर अप रहे हैं, ठीक है। और 1930 में भी यूरुग्वे और Argentina के बीच में ही फाइनल हुआ था, हालांकि जीता यूरुग्वे था, फिर उसके बाद 1934 में इटली जीता था, ठीक है। तो कल ये हिसाब किताब रहा था पेनाल्टी शूटआउट में, जो Argentina ने भाई कमाल कर दिया, मार्टिनेज, अरे भैया क्या गोलकीपर है, इससे बेहतरीन गोलकीपर ओलिवर काहन थे, जब उनको 2002 में, 2002 मुझे बेस्ट वर्ल्ड कप लगा था। क्रिस्टियानो रोनाल्डो, भैया क्रिस्टियानो रोनाल्डो एक ब्राजील वाले थे, महानतम खिलाड़ी, ठीक है ना। ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल वाले, मैंने एक बार बोल दिया था तो लोग बोले सर आपको पता नहीं क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तगाल के हैं, मैं ब्राजील वाले की बात कर रहा हूं। रोनाल्डो, रोनाल्डिनियो 2002 में वो जब जर्मनी और ब्राजील का फाइनल हुआ वो भी बहुत जबरदस्त। तो 4-2, ठीक है, पेनाल्टी शूटआउट में मार्टिनेज ने कमाल कर दिया और फाइनली Argentina जीत गया। तीसरी बार विश्व कप में ऐसा हुआ है कि जब पेनाल्टी शूटआउट से फैसला हुआ, ठीक है। अब Argentina का सफर, पहला सऊदी अरेबिया 1-2 से हार गई, Argentina हार गई थी पहले ही मैच, मुझे लगा गई Argentina गॉन, दिल टूट गया। मेस्सी था यार, मेस्सी के लिए हम सब प्रार्थना कर रहे थे कि ये वर्ल्ड कप तो उसी के पास ही जाना चाहिए। मैक्सिको को दो, ये तो ग्रुप स्टेज था, मैक्सिको को 2-0 से हरा दिया, दो ही मैच हुए, बच गए। Argentina क्वार्टर फाइनल में नीदरलैंड, अरे बाप रे, कल वाले ये वाला जो मैच था ना, यही हम लोगों के जहन में घूम रहा था। आखिरी के 13 मिनट में नीदरलैंड ने 2 गोल मारे थे, Argentina जीत रही थी, आखिरी के 13 मिनट में सटासट 2 गोल मार दिए, ठीक है। ये नीदरलैंड हॉकी, एक बार मुझे याद है कि इंडिया और नीदरलैंड का हॉकी मैच चल रहा था, इंडिया ने 3 गोल मार दिए थे, आखिरी के 5 मिनट में नीदरलैंड ने 4 गोल मार दिए, ये ऐसे ही है, ठीक है। तो ये वाला, ये भी पेनाल्टी शूटआउट में गया था, बट उसमें भी Argentina जीती थी, तो हरा दिया था यहां पे नीदरलैंड, और बहुत ही क्लोज हुआ था, 4-3 से हराया था।
सबसे क्लोजेस्ट मैच। उसके बाद पोलैंड को दो ज़ीरो से हरा दिया, फिर राउंड ऑफ़ 16 ऑस्ट्रेलिया को दो एक से हराया, और हाँ क्वार्टर फाइनल तो भाई बहुत ही ज़बरदस्त रहा। सेमीफाइनल में क्रोएशिया को तो, अब क्रोएशिया में विवाद हुआ था इधर, ये जो इनका क्वार्टर फाइनल था, क्वार्टर फाइनल में भी ये बोला जाता कि मेसी को रेड कार्ड क्यों नहीं दिखाया गया। सेमीफाइनल में क्रोएशिया को जो पेनाल्टी दी गई थी मेसी को वो गलत दी गई, ये बातें हो रही थी। तो ऐसा लग रहा था कि कहा बातें होने लगी कि शायद Argentina को जबरदस्ती पहुँचाया गया, बट वही दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं था। अगर आप देखो साफ साफ वो पेनाल्टी थी, ऐसा नहीं है भाई हाथ मत लग जाता पेनाल्टी, तो ये चीज है। अब ऐसे तो कल फ्रांस को भाई ऐसा लग रहा था कि फ्रांस की तरफ पलड़ा भारी है यहाँ पे, तो समझ रहे हो, तो ये चीज है। तो ये रहा Argentina का सफर। देखिए दोस्तों, Argentina अभी हम सबको पता है कि इस समय Argentina एक बहुत ही बुरे दौर से गुजर रहा है। वहां पे अनएम्प्लॉयमेंट जो है बहुत ज्यादा है, इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है, पॉलिटिक्स एकदम साउथ अमेरिकन देश Argentina बहुत समय तक ब्रिटेन के पास था, उसके बाद भाई 1982 में छोटा सा वॉर भी लड़ा था उन्होंने। और हम ये देख रहे हैं कि Argentina, लेकिन सॉकर ने पूरे के पूरे Argentina को बांध दिया है, आप समझ रहे हो, ये चीज है। और Argentina के बारे में मुझे बहुत कुछ मालूम चला क्योंकि मैंने कुछ ऑडियो बुक्स पढ़ी और वो ऑडियो बुक आप कुकू एफएम पे सुन सकते हैं। मैंने फुटबॉल के बारे में, यूरोपियन फुटबॉल हो गया, लियोनेल मेसी के बारे में बहुत ही शानदार ऑडियो बुक थे, तो ये मेरी कुछ पर्सनल फेवरेट हैं। देखिए कुकू एफएम की बात करें तो ये भारत का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। दो तीन रीजंस हैं जो मैं कुकू एफएम पर्सनली सुनता हूं। पहला रीजन ये कि मुझे किताबें पढ़ने का बहुत ज्यादा शौक है। अब क्योंकि मैं इतनी किताबें पढ़ता हूं तो अब यहां पे किताबें पढ़ने में काफी वक्त जाता है, तो कुकू एफएम ने ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। एक तो आपको किताबें खरीदनी नहीं है, दूसरी आपको किताबें पढ़नी नहीं, क्योंकि ढेरों किताबें बेस्ट सजेस्ट ऑडियो बुक और बुक समरी के फॉर्म में कुकू एफएम पे अवेलेबल है। दूसरा फ्लेक्सिबिलिटी, कहीं पे भी आप जा रहे हैं अपने हेडफोन लगाया, आसानी से सुनते गए। तीसरा and the most important point, knowledge, ज्ञान। भैया न्यू ईयर आ रहा है, इस बार रेजोल्यूशन ज्ञान का लो, और ज्ञान सबसे जबरदस्त आपको कुकू एफएम पे ही मिलेगा, क्योंकि लगभग हर एक चीज पे यहाँ पे ऑडियो बुक अवेलेबल है। ऑडियो बुक और बुक समरी आप सुन सकते हैं, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, चाहे वो इकोनॉमी हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे फुटबॉल हो, ठीक है, चाहे वो फीफा हो, हर किसी पे ऑडियो बुक और बुक समरी जो है वो अवेलेबल है। करना क्या, आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, क्लिक करिए, और जैसे आप क्लिक करेंगे आप प्ले स्टोर पे डायरेक्ट होंगे, आपको डाउनलोड करिए। Coupon code है SGS50, उसको अप्लाई करिए, पूरे साल का सब्सक्रिप्शन आपको 50% पे मिलेगा। ओके, तो ये चीज है। प्राइस मनी आप देख लीजिए भैया, बहुत साढ़े तीन तीन सौ करोड़ मिल रहे हैं यहाँ पे, और जो हारा है उसको भी पैसे मिल रहे हैं। आपको बता दूं किलियन एम्बापे ने अभी एक फुटबॉल क्लब के लिए शायद तीन साल के साढ़े पांच हजार का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, साढ़े पांच हजार करोड़ का। तो बहुत ही अमीर, बहुत ही रिच गेम है फुटबॉल, ठीक है। 348 करोड़, रनर अप 248, फिर तीसरा स्थान 223, ये आप देख सकते हैं। भैया ये जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है वैसे बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल रहा, बहुत ज्यादा, और दिक्कत काफी ज्यादा रही। अब आप देखिए कि कल हुआ क्या। भाई देखो सब कुछ बढ़िया था। 1986, 1978 में पहला वर्ल्ड कप Argentina ने जीता था। उसके बाद जो सबसे फेमस वर्ल्ड कप रहा डिएगो मैराडोना 1986। आपको बता दूं कि Argentina सॉकर के लिए पागल है, पागल। जैसे भारत में क्रिकेट है ना, उसको भी आप दो गुना कर दीजिए। वहां के जो राष्ट्रपति हैं, वहां के जो जितने पॉलिटिशियंस हैं, वो कहीं ना कहीं सॉकर से रिलेटेड है। गली गली में वहां पे सॉकर खेला जाता है। कितनी भी प्रॉब्लम, लेकिन सॉकर उनको बांध देता है, समझ रहे हो। तो डिएगो मैराडोना ने 1986 का बहुत ही फेमस विक्ट्री थी। फिर Argentina फाइनल में पहुंचा, ठीक है, 2014 का तो दिल तोड़ दिया। लियोनेल मेसी तो हम सबको पता है कि जबरदस्त खिलाड़ी रहे हैं, लेकिन अभी जबरदस्त ये फाइनल आज तक का सबसे बेहतरीन फाइनल खेला गया है, सबसे शानदार फाइनल, क्योंकि जो हुआ है ना, 80 मिनट, 23वें मिनट में पहला गोल, ठीक है, दो दो, दो दो पे मैच जो है वो अटक गया। और 23वें मिनट में डी मारिया ने शुरुआत के दो गोल मारे। एक चीज बता दें कि मेसी को यह बोला गया कि खाली पेनल्टी में मारते हैं, बेटा पास कौन देता है? मेसी पास देते हैं, समझ रहे हो। मेसी अगर ना हो ना तो गोली ना हो पाए, तो बॉक्स में आके जो पास देना है ना, वो अपने लिए नहीं खेलते, देश के लिए खेलते हैं। गोल्डन बूट भी मेसी को मिला, ठीक है। तो अब देखिए Argentina ने Angel Di Maria, Ousmane Dembele ने फाउल किया, ठीक है, एंजल डी मारिया को पेनाल्टी मिली और मेसी ने पेनाल्टी में गोल ठोक दिया। तेईसवां मिनट, छत्तीसवां मिनट दूसरा goal, again Di Maria, Di Maria ने दूसरा गोल गोल किया और उसके बाद तो भाई अनस्टॉपेबल, दो जीरो, सब पागल हो गए, Argentina जीत गई, जीत गई। अब बस वक्त का खेल था। 80 मिनट तक ऐसा लग रहा था कि Argentina के आसपास है ही नहीं, कहां है एम्बापे, दिख ही ही नहीं रहे थे। लेकिन आखिरी के 20 मिनट, 70 से 90 मिनट में दोस्तों फ्रांस ने वक्त बदल दिए, जज्बात बदल दिए। एक अलग ही टीम लग रही थी, एक अलग ही टीम लग रही थी। सेकेंड हाफ के हाफ में भाई फ्रांस ने मतलब इक्यासी, एट्टी फर्स्ट मिनट पे एम्बापे को मिलती है पेनाल्टी, मार दिया गोल। और उसके अगले ही मिनट एटी थर्ड मिनट पे, अरे बाप रे, वो जो गोल मारा ना सटाक से, वो मैंने इतना शानदार गोल नहीं देखा। मेसी जो है बहुत पीछे से गोल मार देते हैं, लेकिन एकदम से बॉल गई गोल, दो दो से बराबरी। मैंने अपना सर पकड़ लिया। जितने भी भाई भारत में भी ज्यादातर लोग, मैं यही उम्मीद करता हूं कि Argentina को सपोर्ट करते हैं। फ्रांस पिछली बार जीत गया यार, मेसी यार, मेसी का लास्ट वर्ल्ड कप है, अड़तीस साल के, तो सबने अपना सर पकड़ लिया कि अब तो गए। लेकिन उसके बाद एक्स्ट्रा टाइम में गया, ठीक है, आधा घंटा एक्स्ट्रा टाइम मिला और उसके बाद एक्स्ट्रा टाइम में भाई वो मुझे पता था, मैंने आप रवि से पूछिएगा, मतलब आप पूछेंगे क्या, मैंने रवि से बोला था कि मेसी ही गोल मारेगा, आप देख लीजिएगा, क्योंकि यही होता ही है, डेस्टिनी, किस्मत और कुछ इतिहास ऐसे ही लिखे जाते हैं। और मेसी ने ही गोल मारा, तीसरा गोल। लेकिन फिर के लिए लास्ट पांच मिनट में फिर एम्बापे को क्या मिली, पेनाल्टी।
और वो बहुत ही अनफॉर्चुनेट था। भाई मारा बहुत तेज किक, हाथ आ गया, ठीक है, प्लेयर का नाम मुझे, मैं भूल गया। और उसके बाद पेनाल्टी मिल गई। पेनाल्टी में किलियन एम्बापे कहाँ छोड़ने वाले, hat-trick, one man army. Kylian, ऐसा लग रहा था कि अकेले फ्रांस के लिए अकेले किलियन एम्बापे खेल रहे हैं। देखिए फुटबॉल के इतिहास में सबसे बेहतरीन player, one of the best, जो मेरे भी फेवरेट है, ज़िनेदिन ज़िदान। 2006 में जब इटली और फ्रांस का फाइनल था, तो आपको याद है इटली के प्लेयर्स की ये स्ट्रैटेजी थी कि जिदान को उकसा दो। ठीक यही कहते हैं, जिदान बहुत बड़े प्लेयर थे, हेडर मार दिया था जिनको बाहर जाना पड़ता, अगर वो रहते तो उस समय 2006 में भी फ्रांस जीतता। तो ज़िनेदिन ज़िदान, उसके बाद भैया एम्बापे बहुत तेजी से आगे आ रहे, GOAT, greatest of all time, जो टाइटल अब मेसी को वो डिबेट खत्म हो गई है कि मेसी गोट है नहीं है, बहुत बड़ी डिबेट भी थी ना, लेकिन ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम ही है। एम्बापे भी उसी सीढ़ी पे ही है, बहुत महान प्लेयर बनेंगे, ये तो बात बिल्कुल पक्की है। तीन तीन से बराबरी, मैं भी परेशान, सब परेशान। फिर उसके बाद हम देखते हैं पेनाल्टी शूटआउट में कमाल हो गया। Argentina ने, Argentina एक टीम की तरह खेली है, जो टीम वर्क रहा है Argentina का वो कमाल का रहा है। दूसरा पॉइंट, जैसे सचिन तेंदुलकर के साथ था ना, सचिन तेंदुलकर ड्रेसिंग रूम में हो तो समझ लीजिए मैच जीत गई इंडिया, भले वो रन बनाए ना बनाए। ऐसे ही मेसी के साथ है। मेसी का रहना ही इतनी बड़ी मोटिवेशन है, इतनी बड़ी इंस्पिरेशन। हालांकि अभी मेसी ने ये बयान दिया कि मैं अभी रिटायर नहीं होने वाला, अब देखते हैं रिटायर होंगे नहीं होंगे। मेरे हिसाब से ये बहुत ही बढ़िया मौका है कि वो रिटायर हो जाए। वर्ल्ड कप आपने जिता दिया, बेस्ट मौका है, ठीक है। अब वो खैर उनकी चॉइस है, लेकिन आप ये समझिए मार्टिनेस ने कमाल कर दिया भाई। ऐसा गोलकीपर, तीसरा पॉइंट, ये गोलकीपर भाई ये कमाल है। नीदरलैंड के खिलाफ इसने पासा पलट दिया और Argentina के खिलाफ इसने पासा पलट दिया। इनको, इनकी बॉडी लैंग्वेज से पता नहीं लगाया जाता। इनफैक्ट किलियन एम्बापे के गोल को भी लगभग इन्होंने रोक लिया था, हाथ लगा दिया था, लगभग रोक लिया था। भाई कमाल के गोलकीपर है। ओलिवर कहान थे 2002 में जिनको गोल्डन बॉल मिली, ये है मार्टिनेस, जबरदस्त, ठीक है। तो टीम वर्क ये, और ये जो एक मोटिवेशन होती है ना महान प्लेयर के रहने से, वो हमको दिखे। और इसीलिए Argentina ने पूरे वर्ल्ड कप में बहुत बढ़िया परफॉर्म किया। आसान नहीं होता है दोस्तों, क्यों आसान नहीं होता है? क्योंकि आप पहला मैच हार गए और फिर सबके दिल टूटे कि इस बार तो मुश्किल होगा, और उसके बाद फाइनल में जाना, यही होता ही है, यही होता है। तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। और भाई कौन कौन Argentina का फैंस है, आपको क्या क्या लगता है, फटाक से कमेंट बॉक्स में बताओ। कुकू एफएम को, इनके ऐप को आप जरूर डाउनलोड करें, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक को क्लिक करें, Coupon code है SGS50। साथ ही साथ आपको बता दूं, फ्लेक्सिबिलिटी, नॉलेज और ढेरों ऑडियो बुक और बुक समरीज अवेलेबल है कुकू एफएम पे, जो आप सुन सकते हैं, ठीक है। तो किताबों का खर्चा बचा, फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज्यादा है, कहीं पे भी आप इनके ऐप डाउनलोड करो, ऑडियो बुक और बुक समरी सुन लो, प्लस जो नॉलेज है वो तो है ही है। This is Siddhant Agnihotri signing off.